हेलो एवरीवन, मैं हूँ सुजाता Sujata Cooking Corner में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं आपके साथ muri ghanto की recipe शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए हमने Gobindo bhog चावल और मछली के जो हेड होते हैं, कातला मछली के, ये दो बड़े हेड लिए। सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करके इसमें सरसों के तेल को डालना है। इसमें जीरा, दो Garam masala, दो तेजपत्ता हम डालेंगे। फिर यहाँ पे मैंने आलू के छोटे छोटे क्यूब्स कर लिए हैं। मछली के हेड को मैंने पहले फ्राई करके रख लिया है। अब देखिए इस तेल में मैं यहाँ पे तेज पत्ता, दो दालचीनी, इलायची और जीरा तो मैं पहले डाल चुकी। इन सब खड़े मसालों को डालने के बाद इन्हें अच्छे से चलाएंगे एक से दो सेकंड के लिए। चलाने के बाद में अब हमने जो आलू के छोटे-छोटे क्यूब्स करना है, बहुत बड़े नहीं करना है, इन सारे क्यूब्स को इनमें डालेंगे और इन्हें भी अच्छे तरह से हमें भून लेना है। इन्हें भूनते हुए अब जब हमारे आलू भी अच्छे से भून जाए तो हम इसमें प्याज को हमने छोटे-छोटे बारीक चॉप कर लिया है, प्याज, टमाटर इन और हरी मिर्च, इन सबको एक साथ ही डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सबको डाल के अच्छे से इन्हें चलाते रहना है और ताकि हमारे प्याज जले भी ना और प्याज जो है सॉफ्ट मतलब हो जाए, ठीक है। इस तरह से चलाते हुए हमें इन्हें तीन मिनट तक लगभग चलाना है। तब हमारे प्याज जो है, और इन्हें बहुत हाई फ्लेम पे नहीं करना है। इसके बाद प्याज जब थोड़े से सॉफ्ट हो जाए तो फिर हम यहाँ पे एक चम्मच नमक, हाफ टी स्पून यहाँ पे हम Turmeric powder, एक चम्मच यहाँ पे Red kashmiri मिर्च या आप चाहे तो ऐसे भी लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। फिर इन सबको अच्छे से चलाते रहना है, सारे मसाले इन सब में अच्छे से मिल जाए। अब यहाँ पे चलाते चलाते हमारे प्याज देखिए किस तरह से सॉफ्ट हो चुके। अब यहाँ पे मैंने अदरक, लहसुन और जीरे का एक पेस्ट बनाया है, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा बनाइए ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप बस इसके कंबाइन को रखें कि हमें अदरक, लहसुन और जीरा का पेस्ट बनाना है। आप कितना बनाते हैं वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, तो इसमें एक चम्मच, दो चम्मच ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर कम मसाले खाते हैं तो कम ही डालिए, लेकिन हाँ इन चीज़ को ज़रूर डालिए। इन सबको डालने के बाद अच्छे से मसालों को हमें भून लेना है। मसाले जब भून जाए तब हमने यहाँ पे Gobindo bhog चावल जो है बंगाल में कहते हैं, इन्हें पहले धो के भिगो के रखा था। अब हमने यहाँ पे एक कटोरी आप देख ही सकते लिया है, दो हेड में इनफ है इसके लिए। अब इन चावल को डाल के अच्छे से भूनना है। चावल को हमें तब तक भूनते रहना है जब तक चावल से मतलब एक चटकने की आवाज़ ना आने लगे, तब हमारे चावल मतलब अच्छे से भून जाएंगे। फिर यहाँ पे जो हमने मछली के हेड दिए थे उन्हें डालते हुए इन्हें अच्छे से दो तीन मिनट के लिए भून लेना है। फिर यहाँ पे हम पानी ऐड करेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है, हमारे चावल जस्ट इसमें डूब जाए और इन्हें हमें स्लो फ्लेम पे कुक करना है। अब कुक करते हुए अब जब हमारे इस तरह की ग्रेवी के कंस तब हम यहाँ पे थोड़े से Sugar मतलब चीनी और यहाँ पे Garam masala डाल के हम इसे उतार लेंगे। और ये देखिए हमारी चटपट मसालेदार muri ghanto की recipe तैयार है। आप भी अपने घर में बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में।
बच्चों को भी पसंद आती है। मछली के हेड से हम इतनी अच्छी डिश भी बना सकते हैं, ये आप सब भी बहुत लोगों को पता होगा, लेकिन जिन्हें नहीं पता होगा ये वीडियो उनके लिए है ताकि उन्हें कोई हेल्प हो सके। तो आप सब प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो के नीचे लाइक बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए।